esters. इस वीडियो में हम जानेंगे कि esters क्या होते हैं, इनका जनरल फार्मूला क्या है और साथ ही डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हम इजीली esters को नेम दे सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। So what is ester? An organic compound with C double O R functional group is known as ester. यानी ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसमें C double O R functional group मौजूद हो तो ये एस्टर कहलाता है। स्क्रीन पर आप एस्टर की जनरल रिप्रेजेंटेशन को देख सकते हैं। टू वेज में इसे रिप्रेजेंट किया जाता है। यहाँ पर C रिप्रेजेंट करता है carbon को, O रिप्रेजेंट करता है oxygen को और R रिप्रेजेंट करता है अल्काइल ग्रुप को। एस्टर का general formula R C double O R है। esters जिसे जनरली carboxylic acid से डिराइव किया जाता है, carboxylic acid जिसे सी डबल ओ एच से रिप्रेजेंट किया जाता है, जबकि एस्टर को सी डबल ओ आर से रिप्रेजेंट किया जाता है। carboxylic acid और एस्टर के रिप्रेजेंटेशन में आप देख सकते हैं कि ये पोर्शन तो हमारे पास बिल्कुल सेम है, चाहे वो carboxylic acid है या फिर एस्टर है। carboxylic acid में हमारे पास hydrogen जो कि oxygen के साथ अटैच है, जबकि एस्टर में हमारे पास अल्काइल ग्रुप oxygen के साथ अटैच है। naming esters. चलिए जानते हैं कि किस तरह से हम इजीली esters को नेम दे सकते हैं। सबसे पहले तो आप एस्टर का जनरल फार्मूला देखें, यहाँ पर R C double O R से एस्टर को रिप्रेजेंट किया जाता है। अब यहाँ पर इसे नेमिंग देने के लिए हम इस जनरल फार्मूला को टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमारे पास R C double O R मौजूद होगा और सेकेंड पार्ट में सिर्फ और सिर्फ हमारे पास ये अल्काइल ग्रुप आर मौजूद होगा। इस आर को आर डैश से भी रिप्रेजेंट किया जाता है। याद रखें कि एस्टर में मौजूद आर और आर डैश जो कि अल्काइल ग्रुप को रिप्रेजेंट करते हैं, ये सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं। अब याद रखें कि नेमिंग देते वक्त एस्टर को जो कि काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है, और यहाँ पर हम इस कंफ्यूजन को सॉल्व करेंगे कि सबसे पहले हमने इस जनरल फार्मूला को टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है। ये हमारे पास हो गया पार्ट ए और ये आर हो गया हमारे पास पार्ट बी। सो नेम देते वक्त सबसे पहले हमने पार्ट बी को नेम देना है, इसके बाद हमने पार्ट ए को नेम देना है। सो यहाँ पर हम देते हैं पार्ट बी को नंबर वन और पार्ट ए को नंबर टू, क्योंकि हमने नेमिंग देते वक्त सबसे पहले पार्ट बी को नेम देना है और इसके बाद हमने पार्ट ए को नेम देना है। सो चलिए इन esters को नेम देते हैं। जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि हमारे पास इस जनरल फार्मूला को हमने टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, सो इस ऑर्गेनिक कंपाउंड को भी हम टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि C H three C double bond O और ओ को हमने, ये हो गया हमारे पास पार्ट ए, रिमेनिंग हमारे पास रह गया सी एच थ्री जो कि आर है या आर डैश हम इसे कहते हैं। तो ये हमारे पास हो गया पार्ट बी। तो हमने यहाँ पर कहा कि सबसे पहले हमने पार्ट बी को नेम देना है, यही वजह यहाँ पर हमने वन लिखा। सो पार्ट बी में हमारे पास सी एच थ्री जो कि रिप्रेजेंट करता है मेथाइल को, और पार्ट ए को इसके बाद हमने नेम देना है। सो, इसे नेम देते वक्त हमने क्या करना है, नंबर ऑफ carbon एटम्स को काउंट करना है। याद रखें कि हमारे पास सी डबल बॉन्ड ओ यानी functional group में मौजूद carbon को भी हम काउंट करते हैं। सो ये वन एंड सी एच थ्री हमारे पास टू carbon एटम्स की चेन है। सो यहाँ पर टू carbon एटम्स की चेन के लिए हम जानते हैं कि हम एथेन को यूज़ करते हैं, और याद रखें कि एस्टर के लिए जो हमारे पास सफिक्स होगा वो होगा ओ एट। तो इस तरह से इस ऑर्गेनिक कंपाउंड का नेम हो जाएगा मेथाइल एथेनोएट। अब ये मेथाइल कहाँ से आया, आप देख सकते हैं कि पार्ट बी में हमारे पास सी एच थ्री जो है ये रिप्रेजेंट कर रहा है मेथाइल को, एंड पार्ट ए में हमारे पास टू carbon एटम की चेन है जिसके लिए हमने क्या एथेन लिखते हैं, और एथेन में से ई को रिप्लेस कर देंगे हम सफिक्स ओ एट से, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा मेथाइल एथेनोएट। अब इसे कुछ इस तरह से भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन एग्जांपल में आप देख सकते हैं अगेन हम इसे टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमारे पास ये आ जाएगा R C double bond O और ओ, ये तमाम जो आ जाएगा ये हमारे पास आ जाएगा पार्ट ए में। अब पार्ट बी में हमारे पास क्या आएगा, रिमेनिंग हमने कहा आर डैश जो होता है वो हमारे पास पार्ट बी में आता है, तो वो क्या आ जाता है, ये oxygen के बाद जो मौजूद होता है, ठीक है। ये हमारे पास आ गया C H two C H three, ये आ गया पार्ट बी में। नेम किसे देना है, पहले हमने पार्ट बी को नेम देना है, उसके बाद पार्ट ए को नेम देना है। तो यहाँ पर हम काउंट करेंगे number of carbon atoms part B में कितने हैं, ये वन एंड टू carbon atoms हैं, और टू carbon एटम्स के लिए अल्काइल ग्रुप हमारे पास होता है एथाइल, ठीक है। तो इसके बाद हमारे पास पार्ट ए को नेम देना है। पार्ट ए को नेम देने के लिए again number of carbon atoms को काउंट करेंगे और functional group के carbon को भी यहाँ पर हम काउंट करेंगे। तो ये हो जाएगा one two three and four carbon atoms की चेन। फोर carbon एटम्स की चेन के लिए हमारे पास क्या होता है, ब्यूटेन, और यहाँ पर ई को रिप्लेस कर देंगे हम सफिक्स ओ एट से। तो ये हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड का नेम इस तरह से क्या हो जाएगा, इथाइल ब्यूटोनेट। तो ये हमारे पास हो गया इथाइल, क्या हुआ, पार्ट बी में मौजूद जो टू carbon है, और ब्यूटेन हमारे पास पार्ट ए में मौजूद फोर carbon है और ब्यूटेन में ई को रिप्लेस कर दिया सफिक्स ओ एट से, जो कि रिप्रेजेंट करता है हमारे पास एस्टर को, ठीक है। और इस तरह से इस ऑर्गेनिक कंपाउंड को नेम दे दिया। चलिए नेक्स्ट ऑर्गेनिक कंपाउंड को नेम देते हैं। अगेन हमने क्या करना है, हमारे पास ये हो गया सी एच थ्री जो कि आर को रिप्रेजेंट कर रहा है, सी डबल बॉन्ड ओ ओ, यहाँ तक हमने पार्ट ए में इसको इंक्लूड कर दिया। रिमेनिंग मेरे पास आर डैश जो है इसे हमने कर दिया, ये हमारे पास आ गया अल्काइल ग्रुप जिसे हम करेंगे पार्ट बी में। नेम देते वक्त हम नंबर ऑफ carbon एटम्स को काउंट करेंगे। सो ये यहाँ पर one two three and four carbon atoms की चेन है, अल्काइल ग्रुप है, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, फोर carbon एटम्स की चेन के लिए ब्यूटाइल। अब पार्ट ए की तरफ बढ़ते हैं। Again number of carbon atoms को काउंट करेंगे, one and two carbon atoms. Two carbon atoms की चेन के लिए हमारे पास क्या होता है, एथेन। और हमने एस्टर के लिए सफिक्स को क्या यूज़ करना है, ओ एट। तो ये हमारे पास इस तरह से इस ऑर्गेनिक कंपाउंड का नेम क्या हो जाएगा, ब्यूटाइल एथेनोएट। ब्यूटाइल जो कि रिप्रेजेंट करता है पार्ट बी को और एथेन रिप्रेजेंट करता है फोर carbon एटम जो कि पार्ट ए में मौजूद है, और ई टेन के रिप्लेस कर दिया ओ एट से जो कि रिप्रेजेंट करता है एस्टर को। सो, इस तरह से हमने इजीली एस्टर को नेम दे दिया। इसके लिए हमने जो इस जनरल फार्मूले को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, पार्ट ए और पार्ट बी में। सबसे पहले हम पार्ट बी को नेम देंगे, इसके बाद हम पार्ट ए को नेम देंगे और इस तरह से इजीली हम एस्टर को नेम दे सकेंगे।